Hello friend, welcome back on my channel. मैं हूं kiran और फिर से आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज फिर से आप लोग के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के आई हूं। आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है।
दोस्तों ये देखिए आज की रेसिपी लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। आज की रेसिपी है दोस्तों रेस्टोरेंट स्टाइल mashroom chilli की रेसिपी। देखने में जितना ज़्यादा लजीज लग रहा है दोस्तों, खाने में ये उससे भी ज़्यादा टेस्टी बना हुआ है। इसको बनाना बहुत ही सिंपल है। ये आप जो है थोड़ा सा ड्राई करके भी बना सकते हो या फिर इसमें थोड़ी सी ग्रेवी भी रख करके बना सकते हो। तो इसको आप जैसा मन हो वैसा कर सकते हो और इसको खाने के लिए आप जो है पराठे के साथ, रोटी के साथ, पूरी के साथ आराम से किसी के साथ भी खा सकते हो। बहुत ही सिंपल होता है इसको बनाना। तो ज़्यादा बातें न करते हुए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की ये mushroom chilli की रेसिपी। तो आज की mushroom chilli बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम के आसपास मशरूम लिया हुआ है दोस्तों। बहुत ही फ्रेश है, बहुत ही ताज़ा है। तो इसको बनाने के लिए आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। सबसे पहले इसको क्या करते हैं, कट करते हैं आराम से। ये आपको किसी भी सुपरमार्केट वगैरह में मिल सकता है। तो यहाँ पे मैंने एक मशरूम को इस तरीके से दो भाग में काटा हुआ है। जो बड़े-बड़े थे उसको चार भाग में काटे हैं और फिर उसके बाद इसको काफ़ी अच्छे से इस तरह से वॉश करना है। लगभग दो तीन पानी से ज़रूर धो ले, क्योंकि मशरूम वगैरह पे बहुत ही ज़्यादा गंदगी रहती है, मिट्टी वगैरह रहते हैं, तो इसलिए बहुत ही अच्छे से इसको आप एक बार नहीं, कम से कम तीन पानी से ज़रूर धो लें। तो तीन पानी से धोने के बाद आपको क्या करना है, ये देखिए मैंने तीन पानी से इसको धो लिया है, बहुत ही अच्छे से साफ हो गया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है गैस पे पानी और इसको गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है गैस पे। और उसके बाद यहाँ पे हमने मशरूम जो धोया हुआ है ना, वो मशरूम इसके अंदर डाल देते हैं और डाल करके आपको जो है जब तक एक उबाले नहीं आती है ना तब तक इसको इसके अंदर रहने देते हैं। तो सारे मशरूम को इसमें डाल दिया है और फिर इसको बहुत ही अच्छे से गर्म होने तक, लगभग एक उबाले, जब उबाल यानी कि बॉयल आने लगे तब तक इसको इसके ऊपर छो-, अंदर छोड़ दें। तो इसके अंदर से एक उबाले आने शुरू हो गई है। तो क्या करते हैं, इसको एक बार अच्छे से चला लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे जो है आपको किसी भी इस तरह से बर्तन की मदद से या फिर इस तरह से छन्नी की मदद से इसको स्टैंड कर लेना है पानी को और निकाल के किसी भी स्ट्रेनर में या फिर किसी भी बर्तन में इस तरह से रख सकते हैं, जिससे क्या होगा इसके अंदर का सारा पानी जो है बाहर निकल जाएगा। तो मैं भी वही काम कर रही हूँ। देखिए एक एक को मैंने अच्छे से छान करके निकाल लिया हुआ है। तो बस इतना ही काम आपको करना है। तो कुछ ही देर में जो है इसके पानी जो है बहुत ही अच्छे से निकल जाएगा। चलते हमारे अगले स्टेप में। तो अगले स्टेप में यहाँ पे हमने लिया हुआ एक मशरूम। मशरूम काफ़ी अच्छे से धो लिया हुआ है। उसके साथ हमने एक मीडियम साइज का प्याज लिया हुआ है। उसके साथ यहाँ पे मैंने लगभग आठ दस लहसुन की कली ली है। डेढ़ से दो इंच के आसपास मैंने अदरक लिया हुआ है और साथ के साथ ही मैंने स्प्रिंग अनियन लिया हुआ है, यानी कि सग्गा वाला जो हरा वाला प्याज होता है ना, वो लिया है थोड़ा सा। अब सभी चीज़ों को क्या करेंगे, कट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जब हम कैप्सिकम काटेंगे, कैप्सिकम आपको यहाँ पे जो है ना स्क्वायर में काटना है और प्याज को भी हमें क्यूब्स में या फिर स्क्वायर में आप काट सकते हो। थोड़ा मोटा मोटा रहेगा तो क्या होगा, अक्सर रेस्टोरेंट वगैरह में देखोगे तो लोग इसी तरह से मोटे मोटे काटते हैं और देखने में थोड़ा सा अच्छा भी लगता है और खूबसूरत भी लगता है। तो अच्छे से आप इसको स्क्वायर में या फिर क्यूब्स में मोटे मोटे काट लें।
ऐसी तरह से जो है हम प्याज को भी कट करेंगे। प्याज को भी सबसे पहले इसके बल्ब्स निकाले इस तरह से कट करके, और फिर इसके बल्ब्स निकालने के बाद जो है सारे प्याज में से इसके अंदर का जो है क्यूब्स जो है सभी पार्ट को आप एक एक करके इस तरह से निकाल करके बाहर रख सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल है इस तरीके से करना और आसान भी होता है, लुक वाइज भी बहुत ही अच्छा लगता है। अभी प्याज थोड़ा महंगा है इसलिए कम प्याज में ही यूज़ कर सकते हैं आप। और उसके बाद यहाँ पे अदरक को बहुत ही बारीक से काट ले, चॉप कर ले और फिर उसके बाद यहाँ पे लहसुन को भी बहुत ही बारीक से चॉप कर लेना है। तो सभी चीज़ें जो है फटाफट से हमने कट कर ली है। हरी मिर्ची छूट गई है जो कि मैंने इसको बाद में कट किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे इसका जो है अब चलते हैं मशरूम को फ्राई करने के लिए जो है एक यहाँ पे आपको जरूरत पड़ेगी। यहाँ पे मैंने वन बाय थ्री कप जो है कॉर्नफ्लावर लिया है, वन बाय थ्री कप मैंने मैदा लिया हुआ है और इसका डेढ़ से दो इंच यहाँ पे हम लेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। इससे बहुत ही बढ़िया सा स्वाद आएगा, यानी कि एक बैटर रेडी कर रहे हैं जिसमें हमें मशरूम को डाल के बहुत ही अच्छे से डिप करना है। और फिर यहाँ आधा चम्मच मैंने लाल मिर्ची लिया हुआ है, आधा चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा पाउडर लिया हुआ है, आधा चम्मच के आसपास यहाँ पे आप ब्लैक पेपर पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर नमक स्वाद के हिसाब से थोड़ा सा इसके अंदर रख दे और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक बहुत ही बढ़िया सा बैटर रेडी करना है, बहुत ही बढ़िया सा, जिसके अंदर अगर हम मशरूम को लपेटे तो लपेट लपेटा जाए, उसके ऊपर एक कोटिंग सी आ जाए। और इतना ही गाढ़ा आपको इसका बैटर रखना है, ज़्यादा बिल्कुल भी गाढ़ा ज़्यादा पतला ना करे और ना ही बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा। तो हल्का हल्का पानी डाल करके हमने बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लिया हुआ है। अब सभी मशरूम के इसके अंदर डालते हैं और डाल करके इसके ऊपर कोट करते हैं। कोट करना जो है बहुत ही आसान होगा अगर आपने बहुत ही अच्छा बैटर बनाया है तो। ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसके अंदर जो है कोटिंग आ जाएगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा ना पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है। तो बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लिया हमने, इसमें कोट करके छोड़ दिया हुआ है। अब चलते हैं, ये देखिए ये हमने एक अलग से कटोरी लिया है, इसमें हमने दो चम्मच के आसपास कॉर्नफ्लावर लेना है और इसको बहुत ही अच्छे से गाढ़ा मतलब पतला घोल बना लेना है। इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे ग्रेवी में यूज़ करने के लिए। इसको घोल करके हम रख लेते हैं। तो उसके बाद चलते हैं अगले स्टेप में। यहाँ पे हमने कढ़ाई में ऑलरेडी तेल डाल के बहुत ही अच्छे से गर्म कर लिया हुआ है और यहाँ पे मशरूम को फ्राई करेंगे। तो डीप फ्राई करना है दोस्तों। डीप फ्राई करने से क्या होगा, आपको मशरूम जो है बहुत ही अच्छे से, ऑलरेडी हमने इसको थोड़ा सा सॉफ्ट कर लिया था बॉयल करके, बॉयल गर्म पानी में डाल करके बॉयल किया था। और उसके बाद यहाँ पे जो है तेज गैस करके आपको बहुत ही अच्छे से मशरूम को फ्राई करना है। समटाइम्स यहाँ पे पानी ये जो है ना तेल में डालने से बहुत ही ज़्यादा छींटें आती है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा। तो आराम से जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता तब तक इसको अच्छे से फ्राई करना है आपको। कुछ ही देर में आपको लगेगा कि मशरूम बहुत ही अच्छे से क्रिस्प हो गया है और इसका कलर बहुत ही अच्छे से चेंज हो गया। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा कलर आया है। इसी तरीके से जो हम अपने दूसरे तीसरे बैच जो है फटाफट से फ्राई कर लेंगे। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है इसको फ्राई करना, तो थोड़ा ध्यान देते हुए ही फ्राई करें। फ्राई हो गया है। अब चलते हैं अगले स्टेप में। यहाँ पे हमने लेना है दूसरी कढ़ाई और उसके बाद हमने यहाँ पे लगभग तीन से तीन चम्मच के आसपास तेल डाल दे और तेल जैसे गर्म हो जाएगा सबसे पहले हमने कटे हुए जो है अदरक और लहसुन डाल देना है। अदरक लहसुन को हल्का से यहाँ पे फ्राई करना है लगभग एक मिनट तक। कुछ ही देर में जो है अदरक लहसुन का कच्चापन दूर हो जाएगा और अदरक का कलर और लहसुन का कलर भी चेंज हो जाएगा।
और उसके बाद यहाँ पे हमने हरी मिर्ची डालना है। लगभग हरी मिर्ची यहाँ पे मैंने लगभग तीन से चार पीसेज लिए थे। और उसके साथ साथ मैंने यहाँ पे डाल देना हरी मिर्ची सॉरी अनियंस यानी कि प्याज और फिर क्यूब्स में कटे हुए कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्ची। इस सभी को डाल करके आपको यहाँ पे जो है कुछ देर तक फ्राई करना है। कुछ ही देर में जो है इसकी, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और ये जो है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। इतना देर तक ही आपको इसको फ्राई करना है। और उसके बाद यहाँ पे हमने डालना है हरी वाली जो अनियन है, स्प्रिंग अनियन वो डाल देते हैं और थोड़ा सा हम रख लेंगे लास्ट में गार्निश करने के लिए। बस इसको डाल करके एक बार अच्छे से चला देते हैं। एक से दो मिनट तक चलाते चलाते आपको कुछ देर बाद लगेगा कि बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे स्वाद के हिसाब से नमक। नमक ऑलरेडी हमने कैप्सिकम मशरूम फ्राई करने के टाइम पे भी डाला था, तो इसलिए ध्यान से यहाँ पे भी डाले। और फिर उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच के आसपास काली मिर्च का पाउडर, यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर। इससे बहुत ही बढ़िया सा स्वाद आएगा इसका। तो बस इसको डाल करके कुछ देर और फ्राई करेंगे लगभग एक से दो मिनट तक। कुछ ही देर में ये जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और सारे मसाले से जो है बहुत ही अच्छी सी कोटिंग हो जाएगी। अब चलते हैं अगले स्टेप में। यहाँ पे हम डालेंगे सबसे पहले जो हमारा जो है ना, ये है हमारा सोया सॉस। तो सोया सॉस यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच के आसपास डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। सोया सॉस डालने से बहुत ही बढ़िया स्वाद होता है और जैसे चाइनीज़ फूड वगैरह में जो है इसी तरह से यूज़ करते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने टोमेटो सॉस डाला है लगभग दो चम्मच के आसपास। और फिर उसके बाद यहाँ पे मैं डालूंगी विनेगर। तो विनेगर एक चम्मच यहाँ पे डाले। विनेगर डालने से बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। और फिर यहाँ पे मैंने डाला है रेड रेड चिल्ली सॉस। तो इस तरह से जो है सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फिर उसके बाद हमने जो घोल रेडी किया था कॉर्नफ्लावर का, वो डाल करके उसके बाद आधा कप पानी डाल करके बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद जो है दोस्तों इसको आपको ढक करके लगभग दो से तीन मिनट तक बहुत ही अच्छे से पकाना है। तो ढक दिया है, कुछ ही देर में आपको जो है बहुत ही अच्छे से इसका कलर चेंज हो जाएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फूड कलर का इस्तेमाल किया था, जो कि आपको ऑफलाइन कैमरे में मैंने यूज़ किया था। तो अच्छा कलर लाने के लिए रेस्टोरेंट वगैरह में अक्सर फूड कलर इस्तेमाल करते हैं, तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं, कोई बात नहीं। उसके बाद हमने मशरूम डाल दिया है इसके इसके अंदर। और मशरूम डालने से देखिए बहुत ही अच्छा लुक आ, आ गया इसका। अगर आपको इतनी पतली ग्रेवी चाहिए ठीक है, नहीं तो आप इसको सुखा भी सकते हैं, ड्राई भी कर सकते हैं। तो मुझे हल्की सी ग्रेवी चाहिए तो यहाँ पे मैं ढक करके एक से दो मिनट तक इसको और पकाऊंगी। कुछ ही देर के बाद देखिए बहुत ही बढ़िया इसका कलर आ चुका है और इसकी जो ग्रेवी है बहुत ही अच्छी थिक हो गई है। और देखने में बिल्कुल लुक वाइज देखिए दोस्तों, बिल्कुल रेस्टोरेंट में इसी तरह से सर्व करते हैं और इसी तरह से देखने में भी लगता है। थोड़ा सा इसके ऊपर हमने डालना है स्प्रिंग अनियन, स्प्रिंकल कर देंगे गार्निशिंग करने के लिए, जिससे और भी सुंदर लगेगा। तो इस तरीके से जो है दोस्तों आप भी अपने घर पे जो है इस तरीके से mushroom chilli को बना सकते हैं। इसके पहले भी मैंने बहुत सारी चिल्ली रेसिपी जैसे चिकन चिल्ली, गोभी चिल्ली, इस तरह की रेसिपी डाली हुई है मेरे चैनल पे, आप चाहे तो एक बार देख सकते हैं। mushroom chilli की भी शायद मैंने एक बार डाली हुई है, मुझे याद नहीं, बहुत पहले मैंने डाला था। तो फिर से मैंने इसको ट्राई किया है बिल्कुल अलग और अनोखे तरीके से। आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी दोस्तों।
एक बार अपने घर पे इसको ज़रूर ट्राई करें और आपको अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ भी, फ्रेंड सर्कल के साथ भी इसको शेयर कर सकते हैं, क्योंकि जितना इसको बनाना आसान है दोस्तों ना, खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सिर्फ प्रिपरेशन में लगभग ज़्यादा टाइम लगता है, प्रिपरेशन यानी कटिंग वटिंग में ज़्यादा टाइम लगता है, बाद बाकी बहुत ही जल्दी ये बन जाता है। तो इसको बनाना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप ट्राई करें अपने घर पे और अपना फीडबैक हमारे चैनल पे हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगा आपको तो दिल से लाइक कीजिएगा, लाइक का बटन आपको वीडियो के नीचे मिलेगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आप सबसे फिर से मिलती हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye, thanks for watching.